भाई जिसकी भी गर्लफ्रेंड Tiger shroff की फैन है उसके लिए गुड न्यूज है। क्या है कि Ganapath जो है उनका आने वाला फिल्म उसका Teaser आ चुका है। अब ऐसा देखा जा रहा है कि वो फिल्म Dussehra के मौके पर 2023 में रिलीज होगा, यानी कि 20 अक्टूबर को। और ये जो फिल्म है एक मास Action triller फिल्म है। और भाई लोग ये जो बॉलीवुड वाले हैं ना, इनको अब थोड़ी अकल आने शुरू हो गई है, क्योंकि ये अब वो रोमांटिक बोरिंग कॉमेडी को छोड़कर अब ये मास सिनेमा की ओर घुस रहे हैं। इसका जो कॉन्सेप्ट है ना वो मैडमैक्स जैसा है। फ्यूचर में जो अफरा तफरी मचेगी उस कॉन्सेप्ट पे फिल्म बन के आ रही है। इस फिल्म में आपको दिखेंगे Amitabh Bachchan, Tiger shroff डेफिनेटली होंगे और Kriti sanon. अब देखना यह है कि Amitabh Bachchan को इस फिल्म में कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं लोग, एज अ नेगेटिव और पॉजिटिव। Tiger इसमें एक एक्शन हीरो दिखाई पड़ेंगे। इनकी बॉडी तो बहुत शानदार है भाई लोग, लेकिन इनका जो एक्टिंग स्किल्स है वो हमारे ऑडियंस को कुछ खास पसंद नहीं आ रहा है। अब बात करते हैं फिल्म के डायरेक्टर। देखिए फिल्म के सक्सेस में डायरेक्टर का बहुत बड़ा हाथ होता है और फेलियर में भी। हम बात कर ले चाहे पठान फिल्म के, पठान फिल्म के डायरेक्टर कौन है? सिद्धार्थ आनंद, जिन्होंने बैंग बैंग दिया, वॉर दिया। ये जो फिल्में हैं मास सिनेमा में आती है, उनमें से ही पठान भी है, वो मास सिनेमा में है, जो कई ऐसे रिकॉर्ड को बनाकर तोड़ चुकी है। अब बात करते हैं Vikas Bahl के फिल्मों के बारे में कि आखिर इनके फिल्मों का टेस्ट कैसा होता है और ये जो Ganapath है वो कैसा होने जा रहा है। तो बात करते हैं पहले गुड बाय से। 2022 में आई फिल्म Amitabh Bachchan के साथ, ये फिल्म फ्लॉप हो गई भाई, सॉरी। उसके बाद बात करते हैं शानदार की। शानदार भाई लोग महाफ्लॉप रही थी। <laughs> उस वक्त ये फिल्म की खिल्ली उड़ाई जा रही थी पूरे बॉलीवुड में। और उसके बाद बात करते हैं बॉम्बे बॉलबेट की, वो भी कुछ खास हिट नहीं रही, वो फ्लॉप रही। बस एक फिल्म इनकी मुझे बहुत अच्छी लगी थी, वो है सुपर थर्टी। तो Vikas Bahl पे ये पूरा रिस्क जाता है कि स्टोरी कैसा है। भैया Ganapath में Tiger की एक्टिंग सो डिसअपॉइंटिंग है अभी, मतलब, अ, हीरोपंती 2 के बाद जो एक बेंचमार्क उन्होंने बना दिया है ऑडियंस के मन में वो तो है ही, लेकिन इस Teaser में कुछ खास इंपैक्ट नहीं छोड़ पाए हैं। लेकिन बस इतना ही नहीं है, Tiger shroff के फैंस के लिए एक और बहुत बड़ा सदमा मिलने वाला है, क्योंकि उसी टाइम पे 19 अक्टूबर को रिलीज होने वाला है Leo. थलपति विजय की आने वाली अपकमिंग फिल्म जो है वो रिलीज होगी। भैया ये लोकेश यूनिवर्स का एक हिस्सा है और भाई थलपति विजय का जितना बड़ा फैन फॉलोइंग है, जो उनकी एक्टिंग स्किल्स है, उससे कंपेयर और कंपीट करना पड़ेगा आपके Tiger shroff को। और भाई लोग जिस तरह का परफॉर्मेंस प्रीवियस फिल्मों में दिखा चुके हैं वो, उससे मुझे Tiger की ये फिल्म खतरे में दिख रही है। भाई लोग आप क्या कहना चाहते हो इस फिल्म के बारे में, आप कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर भेजिएगा, मैं पढ़ता हूं। और अगर आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर लें। हम आपसे जल्दी मिलेंगे एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।